The legends इस ड्रामे का नाम है जो कि चाइनीज़ ड्रामा है। ये इसका पहला एपिसोड है। तो कहानी की शुरुआत ऐसे होती है कि एक लड़का होता है जो कि शैतान का लड़का होता है और वो उसका जो उसके पिता होते हैं वो उसे गुफा में कैद कर देते हैं। और दूसरी तरफ हमें हमारी मेन लीड लड़की जोयो दिखाई जाती है जो कि अपने दादा के साथ एक पहाड़ पर रहती है और वहाँ पर वो लोग एक पिग को पकड़ने के लिए जाते हैं और पिग जो होता है वो उस गुफा की तरफ चला जाता है जहाँ पर वो लड़का कैद होता है। और जोयो को और पिग को झटका लगता है तो जोयो उस गुफा पे लात मारती है तो उसके दादा कहते हैं कि ये क्या कर रही हो, यहाँ पे माफ़ी मांगो। तो वो लोग माफ़ी मांगते हैं और फिर वहाँ से आगे चले जाते हैं। जोयो अपने दादा की बहुत लाडली होती है और उनसे बात करती है और उसके बाद हम देखते हैं कि जो गुफा है, गुफा में हमें दिखाया जाता है कि वो लड़का जो है शैतान का लड़का वो कैद होता है और उसे जंजीरों से जकड़ा होता है। और उसके बाद जोयो अपने दादा के साथ पहाड़ पर उस पिग को पका रही होती है और वहाँ पर उन्हें ज़ोर से कोई आवाज़ सुनाई देती है, कोई हलचल जैसे हो। तो आगे दिखाया जाता है कि उस गुफा में प्रवेश करने के लिए लुंग मिशिया जो कि दूसरे पहाड़ी की तरफ का राजा होता है वो शैतान के लड़के को मारने के लिए आता है और उसके साथ फाइट करने लग जाता है। बट वो लड़का कुछ नहीं करता, उसे पता नहीं चलता कि ये सब क्या हो रहा है। पर अचानक उसका हाथ उठ जाता है और वो भी उसके साथ लड़ाई करने लग जाता है। सब कुछ अपने आप हो रहा होता है, जैसे जैसे वो वार करता है वैसे वैसे खुद ब खुद उस पर भी वार होने लग जाता है। उसके बाद वो लुंग मिशिया वहाँ पर घायल हो जाता है और जो शैतान का लड़का है वो उड़कर कहीं दूर जा गिरता है और एक जंगल में पहुँच जाता है और वहाँ पर वो बैठा होता है। और बाद में हमें दिखाया जाता है कि जो लड़की के दादा होते हैं वो उस गुफा में जाते हैं और देखते हैं कि शैतान का लड़का यहाँ से चला जाता है और वो बहुत खुश होते हैं कि फाइनली सब कुछ सही हो रहा है। और उसके बाद दूसरी तरफ लुंग मिशिया के राज्य में उसकी पत्नी और एक मंत्री बात करते हैं कि राजा के बारे में कुछ पता चला कि वो कैसे हैं, क्या हाल है। तो वो बताता है कि हाँ वो वहाँ पर हैं और बहुत टाइम से हैं, पर उनके बारे में कुछ ख़ास पता नहीं चल पाया है। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो जोयो होती है वो जंगल में जाती है तो लुंग मिशे वहाँ पर उसे मिलता है और वो उसे देखकर खुश हो जाती है। वो सोचती है कि कितना सुंदर आदमी है और उसे बचाने की कोशिश करती है, उससे बात करने की कोशिश करती है। वो उसे वहाँ से ले जाती है और उसके बाद एक झोपड़ी में रख देती है। वहाँ पर उसके जो दादा हैं उसके पास वो जाती है और बात करती है और उनसे कुछ पूछकर वो वहीं फिर एक झोपड़ी में चली जाती है और वहाँ जाकर उस आदमी से बात करती है। तो उस आदमी से बात करते करते उसकी आँखें खुल जाती हैं और वो उससे कहता है कि तुम कौन हो। तो वो लड़की बताती है कि मेरा नाम है जोयो और मैं पहाड़ी पर अपने दादा के साथ रहती हूँ। तो वो कहता है कि तुम बहुत छोटी एज की हो पर बहुत ज़्यादा समझदार हो और तुम्हारी जो मार्श तकनीक है वो बहुत अच्छी है। तो वो बताता है कि मेरा नाम लुंगमिशे है और यहाँ पर मैं कुछ काम से आया था पर मैं घायल हो गया। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो शैतान का लड़का होता है वो एक जगह पर पहुँच जाता है और एक छोटे से पप्पी को लेकर साथ में बैठा होता है। तो कुछ भिखारी होते हैं जो कि अपनी दादागिरी दिखा रहे होते हैं और वो आ, उसको मारते हैं। तो जैसे कोई उसके कुछ खाने के लिए देने आता है तो वो लेने जाता है तो उसे छीन लेते हैं और उसे मारने लग जाते हैं और वो बहुत मार खाता है। और उसके बाद मार खाने के बाद वो जो अपना खाना है एक छोटे से पप्पी को खिलाता है, पर जब वो खुद खाने लग जाता है तो साथ में एक भिखारी पड़ा होता है, वो उससे खाने के लिए दे देता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि जो जोयो के दादा होते हैं वो आ जाते हैं और जोयो तैयार हो रही होती है। ये सब देखकर उसके दादा हंसते हैं और कहते हैं कि तुम बहुत अच्छी लग रही हो। और उसके बाद जोयो वहाँ पर जाती है और उस आदमी से बात करती है और उसका हाल चाल पूछती है कि तुम कैसे हो और कहाँ से आए हो, ये सब बातें करने लग जाती है। और वो बताता है कि मैं उधर से हूँ और वो उसे दिखाने लग जाता है अपने राज्य को। तो ये सब देखकर वो बहुत खुश होती है। पर राजा को थोड़ा जख्म जो होता है उसकी वजह से उसकी शक्ति जो है उस कम हो जाती है, उसे झटका लगता है। तो उसके बाद जो ये उससे कहती है कि आप आराम कीजिए, कोई बात नहीं। और उसके बाद जोयो जो होती है वो कहती है कि मैं भी ये पावर सीखना चाहती हूँ, पर जो राजा है वो कहता है कि इतना आसान नहीं है कि तुम ये पावर सीख लो। पर जो जोयो होती है वो कहती है कि मैं ये पावर सीख कर रहूँगी। और उसके बाद जोयो वहाँ से दूसरे वर्ल्ड में जाने की बात करती है और उसके बाद वहाँ से वो चली जाती है। और उसके बाद हमें कहानी में दिखाया जाता है कि जोयो को एक घायल पंछी मिलता है और ऐसे ही ऐसे दिन कटने लग जाते हैं और जोयो वहाँ पर उस घायल पंछी को लेकर जाती है और कहती है कि ठीक कर दीजिए। ऐसे ही राजा के दिन वहाँ पर बीतने लग जाते हैं। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि एक स्वामी होते हैं जो कि ध्यान में लीन होते हैं। वहाँ पर उनका एक सेवक आता है और बताता है कि आपको रानी ने जो कि लोंगमिशो की पत्नी है वो उसने आपको याद किया है और आपको वहाँ पर जाना है। और उसके बाद वो लोग मंत्री और वो बात कर रहे होते हैं कि राजा के बारे में कुछ खबर नहीं हुई है, कहीं कुछ हो तो नहीं गया। वहीं पर वो स्वामी आ जाते हैं और वो उनसे बात करते हैं कि आप अपनी जादू शक्ति से पता कीजिए कि स्वामी ठीक है या नहीं है, जो राजा है, है वो ठीक है या नहीं है। तो वो कहते हैं कि कोई बात नहीं, मैं पता करने की पूरी कोशिश करूँगा और आप चिंतित मत होइए और हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो लुंग मिशे है उस वो बहुत ठीक हो जाता है और उसके बाद वो पंछी भी उड़ जाता है। और लॉन्ग मिशे कहता है कि अब मैं भी ठीक हो चुका हूँ, इसलिए अब मुझे भी जाना पड़ेगा। तो ये बात सुनकर जोयो थोड़ी सी सैड हो जाती है और।
उसके बाद वो उसे सहलाता है और कहता है कि तुम बहुत अच्छी लड़की हो। जोयो उसको छोड़ने के लिए जाती है और वो उस दीवार को ओपन करता है और उधर चला जाता है। जोयो ये देखकर बहुत खुश होती है, पर जोयो कहती है कि मैं आऊँगी, मेरा वेट करना, और बहुत चिल्लाती है और उसके बाद वहाँ से चल जाती है। वो अपने दादा के पास आती है और अपने दादा से कहती है कि मैं दूसरे वर्ल्ड जाना चाहती हूँ और घूमना चाहती हूँ और मुझे मार्शल आर्ट भी सीखना है, बहुत शक्तियाँ वगैरह सीखनी है। अपने दादा से बात करती है, अपने दादा के वो बहुत क्लोज़ होती है। उसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। उसके दादा ये सब कुछ सोचकर चिंतित होते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि जो राजा के मंत्री होते हैं और राजा की जो पत्नी होती है वो जंगल में जाते हैं राजा को ढूँढने के लिए और रानी कहती है कि स्वामी आप अपने रियल शक्ति से देखिए कि क्या होता है, वो कहाँ पर है कहाँ नहीं है, अपनी पावर से पता कीजिए। उसके बाद जो स्वामी होते हैं वो देखते हैं कि वो उनके पति जो हैं वो वापस आ चुके हैं और राजा वापस आ जाते हैं और राजा कहते हैं कि चलते हैं और वो शैतान के लड़के के बारे में बताने लगते हैं कि वो बहुत शक्तिशाली है, वो मुझे चकमा देखकर भाग गया और मुझे भी ज़ख्मी कर दिया, मैं जब वहाँ पर ज़ख्मी था। और उसके बाद हम देखते हैं कि जो जोइयो के दादा होते हैं वो जोइयो की माँ के सामने कहते हैं कि तुम्हारी लड़की बहुत बड़ी हो चुकी है और जो शैतान का लड़का है वो भी बहुत बड़ा हो चुका है और वो लोग बिल्कुल अच्छे हैं, मतलब कि वो जो है आपस में बात करते हैं। उसके बाद वो कहता है कि मैं नहीं चाहता कि जो जोयो है वो वहाँ पर जाए। और उसके बाद हम जोयो को देखते हैं कि वो अपनी पूरी तैयारी कर रही होती है वहाँ पर जाने के लिए, वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती है और सब कुछ सीखती है और उसके दादा भी उसे सिखाते हैं सब कुछ। और उसके बाद वो शैतान का लड़का दिखाया जाता है जिसे कि मंत्री के जो सैनिक हैं वो कैद करने के लिए आते हैं, उसके पीछे पड़ जाते हैं और उसे कैद करके वहाँ से ले जाते हैं। उसके बाद रानी जो है वो राजा के पास बैठी होती है और वहाँ पर एक सेविका आती है जो कि बताती है कि मंत्री आपसे कुछ बात करना चाहते हैं। और फिर मंत्री जो हैं वो लोग आपस में बात करते हैं जादुई शीशे से और कहते हैं कि मैंने एक लड़के को पकड़ा है जो कि बिल्कुल हूबहू जैसा कि राजा ने बताया था वैसा दिखता है। तो राजा कहते हैं कि आप उसका जो चेहरा है मुझे दिखाइए कि वो कैसे दिखता है। जब वो दिखाते हैं तो राजा पहचान जाता है और कहता है कि हाँ यही है। आज का।